सबसे पहले मैं सभी का स्वागत करता हूँ। हमारे साथी अवनीश कुमार जी हैं, ठाकुर साहब हैं और विवेक जी हैं और सबसे प्रिय हमारे जो छात्र हैं ट्रेनिंग लेने यहाँ पर आए हैं। आज वो अवसर है जिस पर कोई भी काम आप करते हैं तो उसका फल प्राप्त होता है। तो फल प्राप्त करने का अवसर आपको सर्टिफिकेट यहाँ पे मिलेगा। और इस जिस दिन ज्वाइन किए हैं और आज जो सर्टिफिकेट मिलने का अवसर है, ये अवसर एक और दूसरा अवसर प्रदान करता है कि असेसमेंट करने का कि क्या आप लोगों ने इस दौरान अपने को किस लेवल पर पाया। ट्रेनिंग एक माध्यम है जिसके द्वारा आप क्या करते हैं, स्किल अटेन करते हैं, कुछ अपने अंदर अलग से अपने साथियों के कंपैरिजन में अलग से अपने अंदर कुछ ऐसा अनुभव करते हैं कि हमने कुछ प्राप्त किया है, ज्ञान प्राप्त किया है, सीखा है। और इस तरह से ये अवसर आगे बहुत लंबे समय तक आपके दिलो दिमाग में रहता है कि हमने कुछ एक्स्ट्रा ज्ञान प्राप्त किया है। दो तीन बातें हम आपको इसमें अपने इस मुख्य अतिथि भाषण में बताऊंगा कि जैसे आज के समय में जैसे आप देख रहे हैं कि इतने सारे युवा हैं देश में कि सभी को सरकारें भी कहती हैं, हम आप जानते हैं, हर आदमी को सरकारी नौकरी या इस तर, इस तरीके की सुविधाएं मिल ही नहीं सकती हैं। प्राइवेटाइजेशन चारों तरफ हो रहा है। जिसके पास बड़ी फर्म है, बड़ी कंपनियां हैं, वो आज एक कंपनी है, कोई दूसरी कंपनी में उनका भविष्य नज़र आता है तो उसको लॉन्च करती हैं, प्रोड्यूस करती हैं और उसमें युवाओं को प्लेसमेंट देती हैं। तो कहीं ना कहीं ये जो आपने सीखा है, मुझे लगता है कि आपको कहीं ना कहीं हेल्प करेगा कोऑर्डिनेशन बनाने में, साथ रहने में। और जैसे आप जानते हैं कि कंपनी में या कहीं पर आप काम करते हैं तो एक ग्रुप समूह का साथ रहने का बहुत ही महत्व होता है। हर आदमी के पास में किसी के पास कोई स्किल होती है, किसी के पास कोई गुण होता है। जैसे अगर एक एक आदमी अलग अलग काम कर रहे हैं तो पाँच पाँच रुपये कमा रहे हैं, लेकिन दोनों साथ एक बार एक बार मिल के काम करते हैं तो पचपन रुपये कमाने लगते हैं। तो जिसको बोलते हैं कि सिनर्जम, सिनर्जिस्टिक इफेक्ट, कि मतलब एक एक ग्यारह है, वही शब्द आप जिसको कहावतें कहते हैं, तो सिनर्जिस्टिक का मतलब वही एक एक ग्यारह होता है। तो ये टीम वर्क होता है कि जब आप कहीं साथ में मिल के काम करते हैं तो टीम वर्क जब ज़रूरी है। जावेद अख्तर की एक हमारे जो सिनेमा के बड़े ही प्रसिद्ध लेखक हैं और गीतकार हैं, राइटर हैं, वो कहते हैं कि अपने आंसू खुद पोंछ लेना, क्योंकि अगर कोई आएगा पोंछने तो आपसे सौदा करेगा। तो इसलिए ये सब जो चीज़ें आप सीख रहे हैं, जो ज्ञान प्राप्त कर रहे हैं, वो कहीं ना कहीं आपको, कहीं ना कहीं आपको जब आंसू आएंगे तो आपको खुद पो-, पोंछने में मददगार साबित होंगे। और जैसे आज के समय में अभी यहाँ पे आपने कुछ लोगों ने बताया कि मैं कहाँ से हूँ, फर-, फर्रुखाबाद से हूँ, कुछ लोग बिहार से बताए। तो जैसे फर्रुखाबाद या कन्नौज, ये सब एरिया पूरे विश्व में, भारत में ही नहीं पूरे विश्व में परफ्यूमरी के लिए जो परफ्यूम्स बनते हैं, एरोमेटिक प्लांट्स के लिए फेमस है, वहाँ पे घर घर में लोग जो है अपना इसका प्रोडक्शन करते हैं। जैसे मैं एक एग्जांपल और बताना चाहूँगा कि रजनीगंधा है, पान पराग है, उसी कंपैरिजन में बहुत सारे बच्चे ये राजश्री और तमाम सारे उत्पाद खाते हैं। तो आप देखेंगे रजनीगंधा का जो मार्केट वैल्यू है पचपन रुपये पचास रुपये की एक पैकेट मिलता है, जबकि राजश्री बीस रुपये पंद्रह रुपये दस रुपये मिलती है। तो क्या डिफरेंस है? डिफरेंस ये है कि नेचुरल जो उसमें फ्रेगरेंस होती है वह वही कन्नौज की धरती से पैदा हुई है और उसमें मिलाई जाती है, उसको हम आप जब इस्तेमाल करते हैं तो कास्टिंग बढ़ जाती है। लेकिन जो ये है नॉर्मल जो हम बात की दूसरे प्रोडक्ट हैं उसमें केमिकल सिंथेटिक मटेरियल है, जिसको आप जो लोग खाते हैं तो उनको हेल्थ के ऊपर भी नुकसान पहुंचाता है। तो इस तरह से आप जिस क्षेत्र में हैं, जिस एरिया में हैं, उसको देखिए कि हमारे यहाँ पे क्या है, बिहार है, आप देखेंगे बिहार में कितने सारे जो है वैरायटी के फूड हैं। वेस्ट बंगाल और बिहार पूरे देश में सबसे ज़्यादा सब्जियों के उत्पादन में कंट्रीब्यूट करते हैं। एलिफेंट याम बिहार का बहुत ही फेमस उत्पाद है, और जिसमें से कि जो क्या नाम है उसका, गजराज, गजराज उसकी वैरायटी है। और जितने सारे पाइल्स जैसे बीमारी हो या आपका जो जो ब्लड प्रेशर हो, फैटी एसिड कम करना हो, इसका इस्तेमाल तमाम सारी कंपनियों में होता है। ट्रक के ट्रक उत्पाद बनते हैं और वो जो डाबर और बहुत सारे जो आपके आयुर्वेदिक कंपनियां वो लोग परचेज करती हैं। तो बुंदेलखंड में भी देखिए आप, हल्दी है, अदरक है, राइजोम क्रॉप है, इन सब की कास्ट कभी कम नहीं होती। आप अगर एक ट्रक दो ट्रक आप पैदा कर सकते हैं तो बहुत सारे ऐसे देश में उत्पादक ऐसे कंपनियां हैं जो आपको ट्रैक करेंगे, आपको आइडेंटिफाई कर लेंगे और हर साल आपको कांटेक्ट करेंगे, हमें चाहिए वो। यहीं डाब बैद्यनाथ है, पास में ही है, आपको कहीं जाने की ज़रूरत नहीं, ये लोग ही परचेज कर लेंगे। लेकिन आपका क्या है उद्देश्य, क्वालिटी मटेरियल प्रोड्यूस करिए, ग्रुप समूह बनाइए, ज़्यादा से ज़्यादा उत्पादन होगा तभी। अच्छा, दूसरी चीज़ है कि जो हमारे आपके जो है बिहार और ये सब एरिया में जो सबसे इम्पोर्टेंट जो रीज़न है कि ज़्यादातर लोग नौकरियों पर निर्भर होते हैं। आप देखेंगे कि जो ट्रेनें जाती हैं, अभी ट्रेन देख सुनाई पड़ा था, हमें याद आया, ट्रेनें जाती हैं तो बिहार के लोग ही जाते हैं, बिहार के लोग ही आते हैं। कभी ऐसा नहीं होता है कि केरल का या आंध्र प्रदेश का या कर्नाटक का आदमी भर करके वापस आए। वो लोग ज़्यादा स्किलफुल हैं, ज़्यादा नॉलेजेबल हैं, तो कहाँ जाते हैं? सऊदी अरेबिया जाते हैं, ओमान जाते हैं, बहरीन जाते हैं। वो स्किलफुली ज़्यादा हैं। यहाँ के लोग स्किलफुली कम है तो उनके यहाँ वो वहाँ से पैसा ले आते हैं, तो उनके यहाँ हम उनके जाके काम करके उनसे पैसा अर्न करते हैं। तो जितना आप स्किलफुल होंगे, जितना आपके पास ज्ञान होगा, उतना ही आपकी मार्केट में डिमांड होगी। केरल है, तमिलनाडु है, कर्नाटक है, every one having job in abroad, और पर्टिकुलरली जो मैंने आपको नाम बताया, जो खाड़ी देश हैं, वहाँ सारे लोग नौकरी करते हैं। कभी क्राइसिस हो जाती है तो बहुत मुश्किल हो जाती है, कितने कितने सारे लोगों को गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को लिफ्ट करके यहाँ पे ले आना पड़ता है। तो मेरा कहने का मतलब जॉब करिए या बिजनेस करिए, आज के समय में सरकारी नौकरियों का थोड़ा सा है, प्रॉब्लम है, लेकिन शुरुआत कोई करेगा उसका फ़ायदा पूरा उसका जो आने वाली जनरेशन है सारे लोग उठाएंगे। प्रवीण हैं, इतने सारे चीज़ें इतने कम समय में ज्ञान प्राप्त किए, तमाम सारे लोगों के अंदर इन्होंने अपनी जगह बनाई, पूरा क्रेडिट इन्हें जाता है, तमाम सारे श्रेय हमको ये देते हैं, ऐसा कुछ भी नहीं है। ये जब जब भी आए हमने बता दिया, बहुत सारे लोग आए हम उनको बताया लेकिन उन्होंने नहीं किया, तो इनको जो है sole credit goes to Praveen. मैं तो जस्ट एक माध्यम मात्र हूँ जो कुछ बता देता हूँ। तो आपके आगे की जो करियर है उसके लिए हम शुभकामनाएं देते हैं, अच्छा करिए। और सबसे इम्पोर्टेंट है कि जो आपके घर के लोगों के द्वारा बनाई गई इज्जत है, चाहे वो नौकरी के लिए हो चाहे जो जो भी हो, उससे कम मत होने दीजिए। और यह आपको राइट ही नहीं बनता है, उसको बढ़ाइए, आगे ले जाइए। और हर पल यही दिमाग में रहना चाहिए, जैसे अभी आप लोग इतने दिनों से यहाँ पर हैं और एक एक अच्छा टाइम बिता करके जा रहे हैं, तो आपको घर वालों को भी कॉन्फिडेंस होगा कि हमने बच्चे को या बच्ची को यहाँ भेजा था और बहुत ही बढ़िया से यहाँ आप सक्सेसफुली सर्टिफिकेट देखेंगे, आपको अप्रिशिएट करेंगे। लेकिन अगर यहीं पे कोई समस्या पैदा करके जाएंगे, अगली बार कहीं कुछ ऐसा होगा तो क्या होगा, they will stop, कहेंगे नहीं नहीं कोई ज़रूरत नहीं जाने की, बहुत हो गया, ख़त्म करो, है ना। तो इसलिए बहुत बहुत आभार आप लोगों को, धन्यवाद और भविष्य के लिए शुभकामनाएं। Thank you.